Haris Rauf के लिए वर्ल्ड कप 2023 किसी बुरे सपने से कम नहीं था। आपको बता दें कि वो विकेट्स तो लेकर जाते थे, लेकिन उनकी इकॉनमी इतनी ज़्यादा हाई होती थी कि हर कोई उन्हें ट्रोल करना शुरू कर दिया था और हर कोई बाबर आजम से बार बार पूछता था कि आखिर आप सबको ही ड्रॉप कर दे रहे हो, लेकिन Haris Rauf को आपने ड्रॉप क्यों नहीं किया। आपको बता दें कि इस चीज़ का असर Haris Rauf के ऊपर भी बहुत ज़्यादा पड़ा है। खबरें ऐसी आ रही है कि जो australia और pakistan के बीच टेस्ट सीरीज़ होने वाली है उसके लिए Haris Rauf को भी सिलेक्ट किया गया था, लेकिन Haris Rauf ने अपने फिटनेस का बहाना देते हुए इस सीरीज से अपना नाम वापस ले लिया। उन्होंने बोला कि वर्कलोड बहुत ज़्यादा हो गया था वर्ल्ड कप में और मैं फिट भी नहीं हूँ, इस वजह से मैं इस टेस्ट सीरीज़ में पार्टिसिपेट नहीं कर पाऊंगा। pakistan cricket टीम के जो चीफ सिलेक्टर हैं wahab riaz, उन्होंने एक बहुत बड़ा बयान दिया Haris Rauf को लेकर। असल मायनों में बोले तो बहुत ही ज़्यादा फटकार लगाई है Haris Rauf को। चलिए इस वीडियो में बताते हैं कि wahab riaz ने Haris Rauf के बारे में क्या कुछ कहा है। दो दिन पहले हारिस ने कहा था कि वो australia दौरे के लिए उपलब्ध है। अब कल रात को वो बोले कि उन्हें फिटनेस और वर्कलोड की चिंता है और वो उपलब्ध नहीं है। मैंने और हफीज़ ने उनसे लंबी बातचीत की और उन्हें कहा कि कोच और कप्तान चाहते हैं कि आप australia में खेलें। हमने उन्हें ये भी भरोसा दिलाया कि उनसे एक दिन में 10 से 12 ओवर से ज़्यादा गेंदबाजी नहीं कराई जाएगी। हमने टीम, फिजियो और ट्रेनर से भी हारिस को लेकर बातचीत की और उन्होंने कहा कि हारिस को कोई फिटनेस की दिक्कत नहीं है और australia में उन्हें कोई परेशानी नहीं होगी। हमें लगता है कि एक केंद्रीय अनुबंधित खिलाड़ी होने के नाते उन्हें अपने कदम पीछे नहीं खींचने चाहिए थे। हमें लगता है कि नसीम हसनैन और एहसानुल्लाह की चोट के चलते गैर मौजूदगी में रऊफ को त्याग करना चाहिए और pakistan के लिए खेलना चाहिए। कोई भी खिलाड़ी हो और वो कितना ही बड़ा क्यों ना हो, अगर वो pakistan टीम को प्राथमिकता नहीं दे रहा है तो वो भविष्य के लिए हमारी योजनाओं में शामिल नहीं होगा। तो wahab riaz ने यहाँ Haris Rauf को क्लियर कट लफ्ज़ों में बोला है कि अगर वो australia के खिलाफ नहीं खेल रहे हैं तो हो सकता है कि जो उनके आगे के प्लान्स हो या फिर आगे की जो सीरीज़ pakistan खेले दूसरे टीमों के साथ, उसमें Haris Rauf शायद इंक्लूड ना किए जाएं, क्योंकि अभी नसीम शाह अवेलेबल नहीं है। तो उनकी जगह पे Haris Rauf को अपनी पर्सनल प्रॉब्लम को साइड रखते हुए या फिर मेंटल हेल्थ को साइड में रखते हुए pakistan को तरजीह देनी चाहिए थी, pakistan के लिए खेलना चाहिए था। लेकिन Haris Rauf ने अपना नाम वापस ले लिया है। तभी आपको बता दें कि कल australia के खिलाफ जो सीरीज़ होने वाली है, टेस्ट सीरीज़ होने वाली है, उसके लिए pakistan ने अपने 18 मेंबर स्क्वाड का ऐलान किया था, लेकिन उसमें Haris Rauf का नाम नहीं था। आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें।